नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि G नाम के जातक एवं Z नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन, इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो G नाम के जातक एवं Z नाम के जातक के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि G नाम के जातक एवं Z नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, Z नाम के जातक अपनी भावनाओं एवं अपनी मनोदशाओं को छुपाने में बहुत ज़्यादा माहिर होते हैं। मित्रों, Z नाम के लोगों को लगभग सभी लोग बहुत ज़्यादा स्वार्थी मानते हैं, लेकिन इस नाम के लोग ऐसे बिल्कुल भी नहीं होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं। इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में विवेकहीन सोच एवं अतार्किक सोच को बर्दाश्त नहीं करते हैं। लेकिन यदि G नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा लचीले होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक किसी भी रूप में बदलने में हमेशा सक्षम होते हैं। इस नाम के जातक लगभग हमेशा अपने जीवन में परिवर्तन करना, बदलाव करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक अवास्तविक एवं भावहीन होते हैं। इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक तार्किक रूप से बहुत ज़्यादा उत्तम प्रवृत्ति वाले होते हैं। इस नाम के लोगों को अपने जीवन को कैसे जीना है, अपने जीवन में कब और क्या परिवर्तन करना है, इन चीज़ों की जानकारी बहुत ज़्यादा होती है।
एवं इसके अलावा इस नाम के जातक अपने जीवन के यात्रा में बहुत ज़्यादा मित्र, बहुत ज़्यादा दोस्त बनाते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में स्वतंत्र होना, आज़ाद होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इस नाम के लोगों के भीतर अचंभित कर देने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। मित्रों, G नाम के जातक एवं Z नाम के जातक, इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।